नमस्कार दोस्तों आप शभी का बहुत बहुत श्वागत है करक राशी वालों दोस्तों आप वगवान सुर्देप के श्रिबाशी एक मैशी लेकर दश मैई के बीच आपके जुनकाल में कुछ यसी बड़ी गटनाए होंगी कुछ यसे ही बड़ी बदलाव होंगी जिने जानकर आपके हो सुर्दाएंगे जिया दोस्तों वगवान सुर्देप के श्रिबाशी आपका यैश में बहुत अच्छा श्रुमे रहने वाले हैं यसे में आपके साथ जो भी बदलाव होने वाले हैं beats जानकर आपके शो्रष उड़ाएंगे तो दोस्तों यह कौन सी बड़ी गटनाए जीने जानकर आपके खोस उड़ेंगे तो दोस्तों जानने के लिए आप मारी श्याहाद विडियो के अंतर्शा बहने रहे महौर में पारिलिक जोन में क्या क्या शुधार होंगे तो दोस्तों अंत्र तब देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जो भी वेक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सच्चे मन से जैश्णिदेव का शिर्मन करेगा भगवान शिर्णिदेव और गुरुजी का श हर काम को वह विश्य तरीके से पूरा करने की कोशिश करेंगे और आप यश्य में कामयाभी रहने वाले हैं दोस्तों आपको बदा दे कि आपके अंदर आत्मिक शांती व्याप्त रहेगी रिष्टेदारों परशियों के शाथ संबंदों में और अधिक सुधार भी यश्य आने वाले हैं और अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों ध्यान रखें कि गुश्य वाफिर जीत जैसी नकार्तमक बातों के वज़शे आपके कुछ कार्य में जो है बिखना शकते हैं तो यश्य में आएके शंसात्रों में कुछ कमी भी आएगी जिसके वज़शे मन कुछ परिशान रहेगा लेकिन दोस्तों यह में आपको घबराने की जरुत नहीं है आगे चलकर आपको लाब होगा और इसको प्राम दोस्तों यह में आपको बता दे कि दोस्तों यह में किसी को दिया गया पैशा भी आपको अचानक से मिलने से जो है वहक से आर्थरिक सूति की जो परिशानी है वह दूर होंगी दोस्तों आपको मिले हुए पेश्यों का योग तरिकेशि निवेश करना आपकी जमेदारी होगी तो इस पर जरूर ध्यान दे लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि जरौर से अधिक पेश्य के पारे में चिंता करने की वज़र से जो है आपके पेशे और जीवन दोनों कानंद यश्व में नहीं ले पाएंगे दोस्तों ये दोनों बाते में संतुलन बराई रखे इससे आप अपने जीवन को अच्छी तरह से वहितित कर पाएंगे इसको प्राई दोस्तों ये आपके लिए श्मयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों अपने कर्म तथा पुछतात के मात्यम से कुछ महत्पून कारियों को पूरा करने में शक्षम रहेंगे आर्थे की सती सुरुद्री और सतर्प्त बने रहेगी पूरे मानुयोग और फिर अपने लक्ष के प्रती सबर्पित रहे दोस्तों आपको बता दे कि युआ वर्ग अपने केरियर के प्रती पूरी तरह करचित रहेंगे और शफलता येश में प्राप्त करेंगे शादी दोस्तों येश में फिजूल खर्ची पर नियतर रखना आपके लिए आउश होगा लापरवाई को येश ये पेशा बरबाद हो शकता है इस बात का ध्यान रखें कोट के शमदी मामलों में ये जो समय है आपके लिए किसी भी मेरकार का समाधान मिलने की उम्मिद नहीं है तो दोस्तों किसी पर ये शमे अधिक भरशा ना करें ये आपके लिए बहतर होगे आपके लिए शमय होंगे आपके बता दें कि पिछले कोई दिनों से जो बात आप सोच रहे थे दोस्तों उस बात का तनाव या शमय आपके बना रहेगा किसी भी बात या फिर शमस्या की वज़शे अपने जिवें सेली में बदला उन्हों आने दे दोस्तों जितना शमय आप शांती हो फिर एक गरता में बिताएंगे उतना जल्दी आपको शमस्या का हल मिल जाएगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दे और शादी दोस्तों खुद के उपर जो है रखा पिश्वास आप बनाई रखे या आपके भविश के लिए बैतर होगे और इसको प्राहांद दोस्तों आपके लिए श्मयों के यह दोस्तों आपको बता दे कि कुछ श्मय हाथ मन्थम दताम एकऊंथ में वह हितित करणे का परियाश करेंगे इससे दोस्तों आपको कुछ देनिक उल्धरों से निजात मिल सकती है और दोस्तों ये जो समय आपके लिए धन्शमंदी निवेश करने के लिए बहुत दी उत्तम रहने वाले हैं आर्थिस दिती को मजबूत करने में भी अपना ध्यान लगाएं ये आपके लिए बैतर होगे और इसको प्राहत दोस्तों ये जो में अपने परिवार की जर्रतों को नने अंदाज ना करें दोस्तों उनका ध्यान रखना आपका महत्पुन दायत रहेगा कुरोद और पिर आवेश के चलते आपको कई बार बनता काम को रोक देते हैं इसलिए दोस्तों ये जो में ध्यार और स्वें बड़ा कर रखें और कारियों पर ध्यान को केंदेद रखें इसको प्राहत दोस्तों ये आपको बता दें कि दोस्तों करीबी व्यक्ति के बदलते वर्ता को विजशे उनकी उपर रखा विश्वास कम हो सकता है जिसके वज़े से आपको भानोता गुरूप से तकलिप भी हो शकती है फिर भी दोस्तों आप जो अपने रिष्टे को काई में रखने की कोशिश करते रहेंगे पेशे के मामले में किसी किसी के तवरा जो है आपको फसाय बेचा सकता है तो दोस्तों इससे सावधार है के लिए बहुत थी भाइदेमंद शाविध होंगे दोस्तों घर के रखाव शमंदी कारियों में भी उचित समय वहतिती होगा करात्मक कारियों में रूची भी आपकी बढ़ सकती है इसको प्रहेश करें आपकी से दूधा में बुरी तरेश में फंस सकते हैं तो दोस्तों के उसे बात का ध्यान करते होगे इसको प्रहातों चल्य में तई की हुई सभी बातों को परगिती के और बढ़ता धेख आपको शमधान प्राप्त होगा आपको धुष में आपने श्वास और आश्मुआहंकर में फर्कlex में आउर्ष्य लहनुकर के obs longtime कि त्वेet कई嗎 पड़ती ही जो है ध्यान को करें और इसको प्रांद ये आपकी केरियर को लेकर बात करें रथात आपके वह शाय की तो ये श्मी केरियर में शरकात्मी बदलाव दिखने लगेंगे लेकिन दोस्तों ये जो समय होंगे आपके लिए मन साहिव प्रस्थिती बनने में अभी जोए नहीं लेंगे तो दोसषवी फ़त्यान दें और ये शमी कोई भी नया क्रण की जो जुए जोना है दीerapeut एममने धाटारखोने वाले और शुमें और ओशाय के लिए वयुशायक्य में जो समउंगे दोस्तों दोस्तों किसी ने प्रजेक्ट की जो ठोश समंदी अपर महत्पुर निर्ले लेने में आप यह सक्षम रहेंगे प्रॉप्टी से समंदी तो वह उशाय में जल्दी ही अच्छी कोई डील भी हो सकती है दोस्तों नोकरी में लक्ष अथवा टारगेट टारगेट उपड़ा करन आपके लिए लव दाइक भी रह शकता है और इसको प्राहं दोस्तेश में आपके लव लाइफ यानि आपके पारिवरिक जोन की बात करें तो दोस्तों यह में पती-पत्री के बीच कुछ तकराज जैस्तिती रह शकती है घर में अचानक मित्रों के अगमर से घर का वातरण करने को बीच बदल सकता है और इसको प्राहं दोस्तेश में आपके पारिवरिक जोन के लिए उसे मौंगे दोस्तों यह में आपके लव लाइफ लिए लिए दोस्तों आपको बता दे कि घर में शुक्षांती भरा बातरों नहें अचानक किशी पूराण मित्र से मुलकात आ करने वाले और इसको ब्राइब लाइफ में आपके लब लाइफ के लिए देखोंगे आपके पारीवर एक वातावरान श्रयोगा आत्मक तथा खुश्णुमा बना रहेगा परदु भिवातर स्वमन्दों का प्रभाव आपके घर की शुक्साम्ति को भी भंग कर सकता है और कर दो आपकी श्वास्त यानि सहत को लिएक बात करें तो दोस्तों ये अकारणी तराव की स्थिति रहेंगी जिसका असर आपकी कारिशमता भर सकता है तो तो आच्छा हों कि मेट्रसन पर आपको शमय वह दित करें और इसके परांदू से चेश्व में आपके स्वास्त के ल दोस्तों आपको बता दे कि कुछ समय से चल रही श्वास्तमधी परिशानी से आपको राहत मिलेगी रोग जो है निर्वित के लिए प्राकर्तिक तरीक्यों का अधिक उपयोग करें यह आपके लिए बहतर होंगी और इसके प्रांथ दोस्तों आपको बता दे कि वर्तमार वो फिर हलकी बुखार जिसी इस्तिती भी रह सकती है शर्दी से अपना बचाओ करें